नमस्कार, मैं हूं राम प्रकाश राय। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर कार्यवाहक Dattatreya hosabale ने एक बयान दिया था। जयपुर के एक कार्यक्रम में जब वो सम्मिलित हुए थे तो उन्होंने हिंदुओं को लेकर के एक बात कही, जिसके बाद सियासत जो है वो गर्मा गई थी। Dattatreya hosabale ने अपने बयान में ये बात कही थी कि भारत में रहने वाला हर व्यक्ति हिंदू है, वो आज चाहे किसी भी समुदाय से संबंध रखता हो, उसकी पूजा की विधि चाहे जो विधि है वो चाहे जैसी भी रही हो, पर सबका डीएनए एक है। साथ ही साथ उन्होंने इसको पूर्वजों से जोड़ते हुए बात कही थी कि चूंकि सबके पूर्वज जो है वो हिंदू ही हुआ करते थे। अब जब इस तरीके की बात एक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के इतने बड़े नेता के मुंह से निकली तो उस पर सियासत होनी ही थी। इस सियासत को आगे बढ़ाते हुए Samajwadi party के नेता एस टी हसन ने Dattatreya hosabale पर जमकर के निशाना साधा। इसके बाद अब इस विवाद में एंट्री हो गई है। बीते दिनों लगातार Ramcharit Manas पर अपने दिए हुए विवादित बयान को लेकर चर्चा में रहे स्वामी प्रसाद मौर्य की। स्वामी प्रसाद मौर्य ने भी अब Dattatreya hosabale को घेरने की कोशिश की। उन्होंने एक ट्वीट किया और उस ट्वीट के सहारे जो है वो Dattatreya hosabale को घेरने में वो लगे। स्वामी प्रसाद मौर्य ने अपने ट्वीट में लिखा है कि देश की समस्त महिलाएं व शूद्र समाज यानी आदिवासी, दलित, पिछड़े, जो सभी हिंदू धर्मावलंबी ही हैं तथा जिनकी कुल आबादी संतानवे फीसदी है, को तो अपमानित किया ही जा रहा है। गौमांस खाने वालों को हिंदू बनाकर उन्हें भी अपमानित करने का इरादा है क्या? बोलो बोलो होश बोले जी। ये ट्वीट Samajwadi party के नेता जो अब राष्ट्रीय महासचिव हो चुके हैं, एमएलसी स्वामी प्रसाद मौर्य का आता है। इसके बाद सोशल मीडिया पर जो है वो जवाबों की बाढ़ आ जाती है। लोग सोशल मीडिया पर इसके पक्ष और विपक्ष में बोलना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा अब जो है वो दूसरे दलों से भी प्रतिक्रियाएं आने लगती हैं। इस विवाद में अभी ये सारी चीज़ें चल रही थी, उसके पहले Mayawati की भी एंट्री हो गई थी। BSP supremo Mayawati ने Samajwadi party पर जमकर निशाना साधा। Ramcharit Manas पर दिए गए विवादित बयान को लेकर के Mayawati ने कहा कि जो पिछड़े हैं, जो दलित हैं, इन सब के लिए जो इनका जो ग्रंथ है वो Ramcharit Manas नहीं है, मनुस्मृति नहीं है, बल्कि उनके लिए सब भारत का जो संविधान है वो ग्रंथ है, वो उसको मानने वाले लोग हैं। और इस अब Mayawati के भी इस बयान में, इस संग, इस पूरे सियासी संग्राम में जब आने से ये जो संग्राम है वो बेहद दिलचस्प होता सा दिखाई दे रहा है। एक तरफ Samajwadi party लगातार भारतीय जनता पार्टी पर हमला कर रही है, दूसरी तरफ वो Ramcharit Manas पर सवाल उठा रही है। वहीं BSP सुप्रीमो जो है वो खुद Samajwadi party पर ही सवाल उठाने में लग गई हैं। BSP supremo Mayawati ने ट्वीट करके कहा कि देश में कमजोर और उपेक्षित वर्गों का Ramcharit Manas व मनुस्मृति आदि ग्रंथ नहीं बल्कि भारतीय संविधान है।
जिसमें बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इनको शूद्रों की नहीं बल्कि SC, ST व ओबीसी की संज्ञा दी है, अतः इन्हें शूद्र कहकर सपा इनका अपमान न करे तथा संविधान की अवहेलना भी न करे। उन्होंने आगे कहा कि इतना ही नहीं, देश के अन्य राज्यों की तरह यूपी में भी दलितों, आदिवासियों व ओबीसी समाज के शोषण, अन्याय, नाइंसाफी तथा इन वर्गों में जन्मे जो तमाम संत महापुरुष जिनकी बात होती है, उन सभी, वो सभी लोग जो है वो सपा से लेकर के कांग्रेस किसी की भी सरकार रही हो उसमें उन्होंने उन्हें तिरस्कार मिला और उनका सम्मान केवल बसपा के समय पर हुआ। इसके अलावा उन्होंने एक दूसरे ट्वीट में ये बात कही कि जो सपा प्रमुख जो इनकी वकालत कर रहे हैं उनको पहले लखनऊ के गेस्ट हाउस कांड का कांड को याद कर लेना चाहिए। आपको याद दिला दें कि 2 जून उन्नीस सौ पंचानवे को लखनऊ में गेस्ट हाउस कांड हुआ था, जब Mayawati बुरी तरीके से घिर गई थी, Samajwadi party के ऊपर उसका आरोप लगा था। उस घटना का इन्होंने जिक्र करते हुए लिखा है कि गेस्ट हाउस के दिनांक 2 जून उन्नीस सौ पंचानवे की घटना को भी याद कर अपने गिरबान में जरूर झांक कर देखना चाहिए, जब सीएम बनने जा रही एक दलित की बेटी पर सपा सरकार में जानलेवा हमला करवाया गया था। तो Mayawati भी अब सियासी संग्राम में एंट्री हो गई है इनकी। उधर लगातार स्वामी प्रसाद मौर्य मुखर होते जा रहे हैं, उनके बयानों पर जो है वो उनके एक के बाद एक कई बयान आते जा रहे हैं। Ramcharit Manas को लेकर के उनके दिए बयान पर जहां सियासत गरमाई थी, उसके बाद उन्होंने अपने रुख पर अड़े रह करके उसको और माहौल को और गर्म करने की कोशिश की। फिर उसको महिलाओं पर हो रहे अत्याचार, शूद्रों पर हो रहे अत्याचार, दलितों पर हो रहे अत्याचार के साथ जोड़ करके उसको पेश किया गया। अब वो जो है Dattatreya hosabale के बयान आने के बाद अब इस तरीके की बात कह रहे हैं कि जो हिंदू हैं जो उनको अपमानित करने का काम राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ कर रही है और इसको लेकर के उन्होंने सवाल उठाया है। Dattatreya hosabale ने अपने जो बयान दिया था उसमें उन्होंने बीफ खाने वालों की भी हिंदू धर्म में वापसी की बात कही थी। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा था कि जो 600 से अधिक जनजातियां भारत में ऐसी रही हैं जो अलग-अलग समय पर कहती रही हैं कि वो अलग हैं, वो हिंदू नहीं हैं, लेकिन वो जो बयान था वो भारत विरोधी ताकतों के दबाव में आकर के वो इस तरीके की बातें कहती रहीं और और ये बाद में ये सारे जो है सभी को ये समझ में आने लगा था कि ये सारी जातियां भारत में रहने वाले हर व्यक्ति हिंदू ही है, क्योंकि इनके पूर्वज जो है वो हिंदू समुदाय से, हिंदू धर्म से संबंध रखते थे। तो कहीं ना कहीं धर्म को लेकर के ये जो उत्तर प्रदेश की सियासत है वो गर्म हुई पड़ी है। लगातार एक के बाद एक नेताओं का उसके ऊपर बयान आ रहा है, चाहे भारतीय जनता पार्टी की बात हो, चाहे Samajwadi party की बात हो, और अब इस सियासी संग्राम में बसपा सुप्रीमो Mayawati की एंट्री। निश्चित तौर पर ये जो विवाद है वो चुनावों में असर डालेगा और चुनाव में इसको देखते हुए ही, चुनाव के जो फ़ायदे हैं इसको देखते हुए ही लगातार इस तरीके की चीज़ें आ रही हैं। बसपा सुप्रीमो ने जो बात कही कि वो सरकारें किसी की भी रही हों, पर हमेशा से जो SC, ST, OBC, मुस्लिम या अन्य धर्म के जो, जो अल्पसंख्यक धर्म है उनके जो लोग हैं वो केवल चुनावी मटेरियल रहे हैं। सारे राजनीतिक दल जो है वो केवल उनके साथ दिखावा करते हैं और कोई किसी की भी सरकार में, किसी भी राजनीतिक दल में उनको सम्मान नहीं मिल पाता। ये इन सारे धर्मों के लोगों का, इन सारे जातियों के, सारों समुदाय के लोग जो हैं उनको केवल बसपा में ही अभी तक जो है वो ठीक से उनको सम्मान मिलता रहा है और केवल जो बाकी राजनीतिक दल हैं वो किस्म किस्म की नाटकबाजी करती हैं जिससे वो उन जाति के, उन समुदाय के लोगों का वोट हासिल कर सकें। केवल बसपा ने ही उनके उत्थान के बारे में सोचा और उनके लिए काम किया। तो बसपा के ये आरोप Samajwadi party के अलग जो आरोप हैं उससे अलग हैं। एक तरफ जहां Ramcharit Manas पर की जो जिस चौपाई का हवाला देते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य इतने आक्रामक हुए, वहीं दूसरी तरफ अब बसपा जो है, बसपा ने सिरे से इसको खारिज कर दिया। निश्चित तौर पर दलितों के वोट जो है वो दलितों को बसपा के वोट बैंक के तौर पर देखा जाता था कुछ समय पूर्व तक, और दलित जो है हमेशा बसपा से जुड़े हुए माने जाते थे। और ऐसे में Mayawati का ये बयान आना निश्चित तौर पर स्वामी प्रसाद मौर्य के लिए और साथ ही साथ Samajwadi party के लिए भी मुश्किलें बढ़ाने वाला है। अब देखना ये होगा कि इस सियासी संग्राम में और क्या नया निकल करके आता है। बहरहाल ये तय है कि वोट की जो राजनीति है वो कहीं से भी शुरू होकर के और किसी भी स्तर तक जा सकती है। किसी भी सियासी संग्राम को जो है वो वोटों के लिए आगे बढ़ा दिया जाता है और कुछ ऐसा ही इस मामले में भी देखने को मिल रहा है। बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।